बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम Electric Potential पढ़ेंगे। ये Electrostatics में एक निहायत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद फिर हम कैपेसिटेंस को देखेंगे और कैपेसिटर्स को देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Electric Potential क्या होता है और उसको कैसे मेजर करते हैं। जिस तरीके से आपको Electric इंटेंसिटी की तरह Electric इंटेंसिटी को अगर मालूम करना हो कितनी होती है तो उसके लिए एक टेस्ट चार्ज की ज़रूरत होती है। इसी तरीके से Electric Potential में भी ऐसे ही होता है। लेकिन इस कॉन्सेप्ट को देखने से पहले हम ज़रा थोड़ा सा पीछे जाते हैं और अपनी पिछली class में हमने जो हमने gravitation potential energy due to gravitation जो हमने पढ़ा था ना, उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं कि भाई हमारे पास Potential एनर्जी होती क्या है। जैसे हमें मालूम है भाई कि भाई हमारे पास ज़मीन है और इस ज़मीन पे अगर हम कोई आ, किसी ऑब्जेक्ट को अगर हम लें, मिसाल के तौर पर हमारा एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, अगर हम इस ऑब्जेक्ट को लेते हैं और उसको एक हाइट एच पर ले आते हैं, ठीक है, हाइट एच है हमारी, तो हमने ये पढ़ा था कि कि एट this point, यानी ये पॉइंट हम इसको अब ए कह लेते हैं, ठीक है, इसको हम बी कह लेते हैं। तो इस पॉइंट ए पे इस ऑब्जेक्ट जो है ये एक Potential एनर्जी उसके अंदर होगी। जब भी हम किसी बॉडी को ज़मीन से उठा के ऊपर की तरफ लेके जाएंगे तो जैसे जैसे बॉडी को मूव करेंगे तो क्या होगा, उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी होगी। और जब उसको लेते जाएंगे लेते जाएंगे और जब हम उसको एक हाइट पे पहुंच के यहाँ पे हम रख देंगे तो फिर क्या होगा, ये काइनेटिक एनर्जी जो है टोटल ये Potential एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो एट this point क्या होगा, Potential एनर्जी जो होगी क्या होगी, वो बहुत ज़्यादा होगी। और यहाँ पे क्या होगा, ड्यूरिंग this time क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी। अब सवाल पैदा होता है कि Potential एनर्जी क्या होती है। तो अगर आपको याद हो तो हमने Potential एनर्जी हमने जो पढ़ा था वो था एम जी एच। हमें पता है कि वर्क जो होता है, वर्क जो हमने पढ़ा था क्या होता है, ये फोर्स इंटू डिस्टेंस होता है। अब हम यहाँ पे एक्चुअली वर्क कर रहे हैं ना, हमने क्या किया, इस ऑब्जेक्ट को लिफ्ट करते हुए गए, हमने यहाँ से उठाया, ठीक है, उसको उठा के यहाँ पे ले गए आ गए। तो टोटल इसमें जो हमने कहा डिस्टेंस मतलब ट्रेवल किया वो क्या है, यहाँ से लेके पॉइंट बी से लेके पॉइंट ए तक गए वो क्या है, एस क्या है, वो एच है, एच से डिनोट कर दिया हमने। और फोर्स क्या होता है, एम इंटू ए होता है। और यहाँ पे हमारे पास ए क्या है, एक्सेलरेशन क्या होगा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा। बेहतर होगा कि आप नाइन्थ class का जो ग्रेविटेशन का चैप्टर है उसमें ये जाके दोबारा देख सकते हैं। हमने यहाँ पे सिर्फ इसको रिकैप किया। तो हम यहाँ बताना ये चाह रहे हैं कि जब हम कोई ना कोई बॉडी हमारे पास होती है तो उसमें कोई ना कोई एनर्जी होती है। इस एनर्जी को मिसाल के तौर पर हमें जब हम इस बॉडी को इस पॉइंट ए से लेकर दूसरे पॉइंट की तरफ लेके चले गए तो क्या हुआ, उसमें एक, एक एनर्जी आ, आ गई और वो काइनेटिक एनर्जी से कन्वर्ट होते जो बॉडी के मोशन में थी कन्वर्ट होते होते आखिर में उसको Potential एनर्जी में कन्वर्ट हो गई जब हमने उसको एक जगह पर रख दिया।
अब ये Potential एनर्जी जो है जिसकी हम यहाँ बात कर रहे हैं, तो ये दो चीज़ों पर डिपेंड करती है, सही है। इसमें एक फैक्टर क्या है, इसमें एक फैक्टर है हमारा ये आपका मास, और एक फैक्टर क्या है हमारा हाइट। मिसाल के तौर पर अगर ये, ये मिसाल के तौर पर दो केजी का है, अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई आप ऐसा करें कि इतना बड़ा बॉक्स उठा के ले जाए। अब इतने बड़े बॉक्स को जब आप लिफ्ट करेंगे आपको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ेगी, और जब ये एक सर्टेन हाइट पे आप हाइट भी ऊंची आप लेके जा रहे हैं ना, वो ये इतना ऊंचा उठा के ले गए आप, ठीक है, यहाँ पे आप इसको रखना चाह रहे हैं, तो जब ले जाके आप इस जगह पे इस बॉक्स को रख देंगे तो फिर अगर हम इसको इस फॉर्मूले में ये वैल्यूज को डालेंगे, मिसाल के तौर पर ये हाइट मेरे पास यहाँ पे थी, अम, पाँच मीटर और यहाँ मेरे पास ये हाइट क्या है, ये बस सेवन पॉइंट फाइव मीटर है। यहाँ पे मेरे पास ये क्या था, मास जो था वो वन के जी था, और यहाँ पे मेरे पास मास क्या है, ये एट के जी है। तो अब Potential एनर्जी अगर मैं यहाँ पे कैलकुलेट करूँ तो यहाँ पे क्या होगी Potential एनर्जी, मैं इसको सिंपली कैलकुलेट कर लेता हूँ। Potential energy is equal to mass one, G को मैं 10 ले लेता हूँ, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और हाइट मैंने ले ली 5, ये मेरी 50 बन जाती है। और यहाँ मैं इसको कैलकुलेट करूँ तो ये क्या बन जाएगी, ये बन जाएगा Potential एनर्जी इंटू मास क्या है eight into seven point five into ten, और ये मेरा बन जाएगा एक बहुत बड़ा अमाउंट जिसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं हम, ठीक है। तो ये हमारे पास 600 हो गया। तो क्या ये बहुत डिफरेंस है। तो इसका मतलब ये हो कि Potential एनर्जी जो है, सही, ड्यू टू ग्रेविटेशन जो है, ये दो फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, ठीक है। दो फैक्टर्स क्या है हमारे पास, एक हमारे पास मास है और एक हमारे पास क्या हाइट है। ये दो फैक्टर्स पे क्या होता है, हमारी Potential एनर्जी डिपेंड करती है। अब आइए ये देखते हैं कि भाई Electric Potential क्या होता है। Electric Potential भी भाई बिल्कुल ऐसा ही, ऐसा ही होता है ऑलमोस्ट। उसमें भी जो चीजें होती हैं वो बिल्कुल बहुत सिंपल होती हैं। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम ऐसा करते हैं, बहुत सारे हम पॉजिटिव चार्ज बना लेते हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक, एक जगह बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज जमा है, स्टैंड बना लेते हैं, ठीक है। कोई इतना अच्छा स्टैंड नहीं है लेकिन चलो खैर ठीक है। ये हमारा स्टैंड, इसमें क्या हमारे बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज पड़े हैं और ये सारे पॉजिटिव चार्ज पड़े हैं। और हम कहते हैं कि हमारे पास ये एक पॉजिटिव चार्ज है, टेस्ट चार्ज। अगर हम इस टेस्ट चार्ज को यहाँ से लेके इस पॉइंट तक लाते हैं, पॉइंट ए से लेके पॉइंट बी तक, सही है। तो इसमें क्या होगा, इसमें क्या Electric Potential होगा? अब क्या हो रहा है, इसमें भी क्या करना पड़ेगा, अगर सोचने बिल्कुल इसी तरह देखिए, इस, इस अंदाज में देखें जैसे कि हमने यहाँ पे इसको रिजॉल्व किया, तो हमारे पास यहाँ भी क्या एक डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है, हमारे पास एक डिस्टेंस है एस, और यहाँ भी हम क्या कर रहे हैं, दो पॉइंट्स, हमारे पास दो पॉइंट्स हैं, पॉइंट एक है और ये पॉइंट बी है, और ये हमारे पास चार्ज है। तो हमें इस चार्ज को, इस पॉजिटिव जो है ना बहुत सारा बहुत बड़ा जमघट्टा है पॉजिटिव चार्ज का, इसकी तरफ ले जाने के लिए ताकत लगानी पड़ेगी। क्यों ताकत लगानी पड़ेगी भाई? ताकत इसलिए लगानी पड़ेगी, ये हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो सेम चार्जेस होते हैं ना, सेम चार्जेस जो होते हैं ये क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, एक दूसरे को दफा करते हैं, करीब आना नहीं चाहते। तो इसको इसकी तरफ लाने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, वर्क करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि यहाँ से हमने जब बॉडी को उठाया था ऊपर लेके, तो हमें काम करना पड़ा था। वो काम क्या था, एम जी एच था। तो यहाँ पे भी ऐसा ही होगा। और फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, इसमें भी यहाँ वर्क करना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पे भी क्या है, आ, ये, ये जो चार्ज को उसके करीब लेके जाना है, उस जम, झम भरे हुए चार्ज के गोले की तरफ ले जाने के लिए, ये भी दो चीजों पर डिपेंड करेगा। नंबर एक क्या होगी, नंबर एक क्या होगी, एक नंबर एक होगी कि इस चार्ज की क्वांटिटी कितनी है। बहुत सारा चार्ज होगा तो और ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। समझ आ रही बात? अगर ये चार्ज ज्यादा होगा तो ज्यादा मुश्किल होगा करीब ले जाना, क्योंकि उतनी ताकत से ही एक दूसरे को दफा करेंगे, रिपेल करेंगे। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे मास है तो अब यहाँ पे क्या आएगा, अमाउंट ऑफ चार्ज आ जाएगा, अमाउंट ऑफ चार्ज आ जाएगा। और दूसरा पॉइंट क्या होगा यहाँ पे, दूसरा पॉइंट ये होगा कि इसके दरमियान डिस्टेंस कितना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो Electric Potential है ना, ये हमारा Electric Potential जो है, अम, ये चार्ज पे डिपेंड करता है, अमाउंट ऑफ चार्ज पे डिपेंड करता है, और ये लोकेशन पे भी डिपेंड करता है कि कितनी दूर है, कितना करीब है। तो इससे हम ये बात आखिर कर सकते हैं कि Electric Potential जो है, Electric Potential जो है, इसको हम, इसको हम क्या कर सकते हैं, हम इसको ये भी लिख सकते हैं वर्क ओवर चार्ज। तो फिर हम अपने Potential एनर्जी को हम इसको इस, इस तरह डिनोट कर सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं V is equal to W divide by charge. तो Electric Potential जो है ये एक स्केलर क्वांटिटी है और एसआई यूनिट्स में इसको हम वोल्ट कहते हैं। अगर किसी नुक्ते पर एक कूलम चार्ज की Potential एनर्जी एक जूल हो तो उस नुक्ते का Potential एक वोल्ट होगा। यहाँ पे हम अपना लेक्चर खत्म करते हैं और इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात होगी।